नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है। आज का हम लोग का वीडियो एक नए तरह का वीडियो होगा। ये क्वेश्चन ऑफ द डे करके मैं प्रतिदिन एक एक क्वेश्चन दूंगा जो कि बहुत अच्छा क्वेश्चन होगा। तो ये एक करोड़ जिता सकता है। ये देखते हैं क्वेश्चन क्या है। अप्रैल 2022 में पाकिस्तान में बने नए प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ को किसने शपथ दिलाया था? ए राष्ट्रपति आरिफ अलवी, बी सीनेट अध्यक्ष साजिद सादिक संजरानी, सी मुख्य न्यायाधीश पाकिस्तान, डी उपराष्ट्रपति पाकिस्तान। ये प्रश्न है। अगर आपको आता हो आंसर कमेंट में जरूर दीजिएगा, बहुत अच्छा लगेगा। अगर एक दो बात और लिख देंगे और अच्छा होगा। तो अब इसका हम लोग देखेंगे उत्तर क्या है, सही उत्तर हम लोग देखेंगे। इसका सही उत्तर है सीनेट अध्यक्ष सादिक संजरानी। तो फ्रेंड्स, हुआ ये था कि राष्ट्रपति जी का तबीयत ख़राब हो गया था और उनको नए प्रधानमंत्री को शपथ दिलाना था। देखिए ये पेपर कट है, पेपर में निकला था। इसके बारे में देखेंगे। जो नया प्रधानमंत्री बने हैं वो है पी एम एल एन नेता। पी एम एल नेता, ये भी पूछा जा सकता है कि पी एम एल का फुल फॉर्म क्या है, तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग एन यानी नवाज ये है। और ये पूर्व नवाज, पूर्व प्रधानमंत्री नवाज शरीफ के भाई है। शहबाज शरीफ जो बने हैं नवाज शरीफ के भाई है, पूर्व प्रधानमंत्री। तो पढ़ सकते हैं आप लोग भी। राष्ट्रपति आरिफ अलवी की तबीयत ख़राब हो गई थी, इससे छुट्टी पर चले गए और इसके चलते पाकिस्तानी सीनेट के चेयरमैन सादिक संजरानी शहबाज को यानी नए प्रधानमंत्री को शपथ दिलाई। पी एम एल एन यानी पाकिस्तान मुस्लिम लीग, इसे भी आप नोट करके रखिएगा, नवाज एन यानी नवाज। फ्रेंड्स, अगर आप ऑडिशन देने जा रहे हैं kbc का, तो देखिए आप लोग जान गए होंगे कि kbc ने इस बार बहुत बड़ा चेंज किया है कि जितने लोगों को बुलाया जा रहा है सभी लोगों को पर्सनल इंटरव्यू और वीडियो ऑडिशन देने का नहीं मिलेगा। यानी कि सबसे पहले gk test लिया जाएगा और gk test में जो टॉप रहेंगे उन लोगों में से 250 लोगों को एक सेंटर पे उनका इंटरव्यू और video interview audition video audition लिया जाएगा। तो gk test बहुत इम्पोर्टेंट होने वाला है इस बार। तो अगर आप लोग ebook लेना चाहते हैं मेरा तो संपर्क कर सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर देखिए स्क्रीन पे मैंने दिए हैं, मैसेज कीजिए मुझे अगर आप लोग चाहते हैं लेना। अगर पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। जल्द मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।